Dear friends, very good morning, welcome to StudyGram portal. इस वीडियो में हम लोग बीपीएससी का PREVIOUS YEAR QUSTION PAPER देख रहे हैं, जो कि घट GHATANA CHAKRA का पूर्वावलोकन है। ये, ये PHYSICS का हम लोग इससे पहले एक से लेकर चालीस क्वेश्चन तक देख लिए हैं। अब हम लोग इस वीडियो में इकतालीस से लेकर लास्ट के जितने क्वेश्चन हैं उसको हम लोग देखते हुए चलेंगे। तो कुछ इसको मैं एक्सप्लेन भी करते हुए चलूंगा, क्योंकि इससे पहले हम लोग इसको निश्चित रूप से पढ़ चुके होंगे और PREVIOUS YEAR QUSTION PAPER exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है और खास करके साइंस के क्वेश्चन तो रिपीट होते ही होते हैं। तो आइए देखते हैं इकतालीसवां क्वेश्चन, विद्युत मोटर जो होता है यानी इलेक्ट्रिक मोटर जो होता है, इसका आंसर होगा विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। सीधा सीधा इसका उत्तर यही है और ये हमें याद रखना चाहिए क्योंकि ये कई बार रिपीट हुआ है। विद्युत धारा निम्न में से किस उपकरण के द्वारा नापी जाती है? तो विद्युत धारा हमेशा से एमीटर के द्वारा नापी जाती है। वोल्ट मीटर से विभवांतर नापते हैं और एमीटर से विद्युत धारा नापते हैं। और विद्युत धारा किस उपकरण से नापी जाती है? ऊपर का सेम रिपीटेड क्वेश्चन है। तो विद्युत धारा हमेशा हम एमीटर से नापते हैं। प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग अलग करने का क्या तरीका है? तो जो व्हाइट लाइट है वह सात अलग अलग रंगों से मिलकर बना होता है, जिसे विबग्योर V I B G Y O R. तो इनको अलग अलग करने के लिए हम प्रिज्म से होकर अगर लाइट को गुजारते हैं तो ये सातों रंग अलग अलग हो जाएंगे, यानी एक प्रिज्म से रंगों को अलग अलग किया जा सकता है। इसका आंसर ए सही है। फोर्टी फिफ्थ क्वेश्चन देख लेंगे। यदि किसी ऐनक के लेंसों की शक्ति प्लस टू डायप्टर है तो इसकी फोकस दूरी क्या होगी? तो इसका फार्मूला होता है वन अपान डी या वन अपान पावर जो होता है उसका होता है, तो वन अपान टू अगर करेंगे तो ये हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी पचास सेंटीमीटर, यानी एक मीटर बटे दो अगर करेंगे तो यह फिफ्टी सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा। इसका एक्सप्लेनेशन है, फोकस दूरी equal to one upon lens की क्षमता यानी डायप्टर, इस तरह से one upon two equal to point five metre या फिफ्टी सेंटीमीटर हो जाएगा। चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? तो चुंबकीय सुई हमेशा से उत्तर दिशा में रुकती है। जब हम किसी चुंबक को किसी धागे से लटकाते हैं तो हमेशा उत्तर और दक्षिण दिशा में वह रुकती है, तो उत्तर दिशा की तरफ यह संकेत करती है। फोर्टी सेवन क्वेश्चन, श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करते हैं? तो श्वेत प्रकाश जो होता है यानी व्हाइट लाइट, जैसे बल्ब होता है तंतु को गर्म करके जो फिलामेंट होता है, और बल्ब का जो फिलामेंट बनता है वो टंगस्टन से बनता है। जब टंगस्टन को हम गर्म करते हैं तो फिर उसके बाद ये व्हाइट लाइट बनता है। जैसे ट्यूबलाइट होता है, ट्यूबलाइट में हम इसमें अल्ट्रावायलेट रेज उत्पन्न करते हैं और इस पर जो अंदर एक लेप लगाया जाता है वह उससे फ्लोरोसेंट हो जाता है और प्रतिदीप्त हो जाता है। फोर्टी एट्थ क्वेश्चन, आइंस्टीन को नोबेल प्राइज किस कार्य के लिए दिया गया है? यह क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है, यूपीपीसीएस में भी रिपीट हुआ और बीपीएससी में भी रिपीट हुआ है। तो यह प्रकाश वैद्युत प्रभाव के लिए दिया गया है। आइंस्टीन को Nobel prize photo electric effect के लिए, यानी इसका उत्तर होगा डी।
प्रकाश वैद्युत प्रभाव के लिए इनको दिया गया है 1921 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग करते हैं? तो उसका उत्तर होगा ए, विद्युत उत्पन्न करने के लिए यूरेनियम का उपयोग करते हैं, क्योंकि यूरेनियम एक रेडियो एक्टिव तत्व है, इसको हम ऊर्जा के लिए, यह परमाणु ऊर्जा इससे उत्पन्न होता है और इस परमाणु ऊर्जा के द्वारा हम जो नाभिकीय रिएक्टर में क्या करते हैं, टरबाइन चलाते हैं इस ऊर्जा से और इससे हम विद्युत उत्पन्न करते हैं। लोहा निश्चित रूप से नहीं उपयोग होता है, एल्युमिनियम का भी उपयोग नहीं होता, तांबा अगर देखा जाए दूसरी तरह से तो ये बहुत टेक्निकल हो जाएगा, क्योंकि तांबा का जो तार होता है उसको कॉइल लपेटा जाता है, फिर उससे विद्युत उत्पन्न होता है, तो लेकिन विद्युत उत्पन्न उससे नहीं होता, जब हम मैग्नेट जब हम मूव कराते हैं तब होता है। तो बेसिकली यूरेनियम का उपयोग हम एनर्जी के लिए उपयोग करते हैं नाभिकीय रिएक्टर में। कमरे को ठंडा किया जा सकता है कैसे? पानी के बहने से, संपीड़ित गैसों को छोड़ने से, रसोई गैस से, ठोस के पिघलाने से। तो इसका उत्तर होगा संपीड़ित गैस के छोड़ने से। ये बेसिक एसी इसी बेस पे काम करता है, यानी एयर कंडीशन होता है या जो रेफ्रिजरेटर होता है ये इसी बेसिस पे। इसमें हाई प्रेशर पे जो हाई प्रेशर पे गैस भरी रहती है और जब ये बाहर कंप्रेस होकर बाहर आती है तो ये कमरे का तापमान कम कर देती है। आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाला तार किस पदार्थ का बना होता है? तो टिन और सीसे का यह मिश्र धातु होता है, ये एलॉय होता है एस एन और पी बी का, यानी टिन और सीसे का ये, और ये कम टेम्परेचर पे ही ये गल जाता है, इसका गलनांक काफ़ी कम हो जाता है, रांगा इसको कहते हैं। अतिचालकता का लक्षण क्या होता है? अतिचालकता मतलब शून्य पारम, पारगम्यता, यानी जीरो परमेबिलिटी मतलब होता है अतिचालकता, यानी जो सुपर कंडक्टर होता है इसमें जो परमेबिलिटी होती है शून्य होती है, यानी ये लाइट इधर उधर नहीं जा सकता। अब हम लोग सीधे चलते हैं फिफ्टी थर्ड क्वेश्चन पे। ठंडक के दिनों में लोहे के गुटकों और लकड़ी के गुटकों को प्रातःकाल छुए तो लोहे का गुटका अधिक ठंडा लगता है, क्यों? क्योंकि जो लोहा होता है वह बेहतर कंडक्टर है हीट का, जबकि जो लकड़ी होता है वह कंडक्टर नहीं है, वह उष्मा को एब्जॉर्ब नहीं कर पाता, इसलिए ठंडा नहीं होता है। तो इसका उत्तर होगा बी, लकड़ी की तुलना में जो लोहा होता है उष्मा का अच्छा चालक होता है, अच्छा चालक होने के कारण वह उष्मा को ठंडी में बाहर कर देता है और ज़्यादा ठंडा लगता है। कमरे में रखा रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलकर क्या कर सकते हैं? कमरे को थोड़ा गर्म कर सकते हैं, यानी अगर हम किसी रेफ्रिजरेटर के डोर को खोल दें तो जो कमरा होगा हमारा वह गर्म हो जाएगा, न कि ठंडा होगा। दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? ये होता है तरंग दैर्ध्य, यानी ऊपर जो पीक होता है, दो पीक और दो जो श्रृंग होता है यानी जो गर्त होता है उसके बीच की दूरी को हम तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ ही कहते हैं। 56 क्वेश्चन देख लेते हैं जल्दी से।
पढ़ने के काम आने वाले ग्लास लेंस किस प्रकार के लेंस के बने होते हैं? जो मैग्नीफाइंग ग्लास होते हैं या उत्तल दर्पण के, उत्तल लेंस के बने होते हैं। ये छोटी वस्तुओं को बहुत बड़ा करके दिखा देते हैं और इनका उपयोग दूरदृष्टि दोष में उपयोग किया जाता है और निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का हम प्रयोग करते हैं। ध्वनि का वायु में वेग कितना होता है? तो ध्वनि का वायु में वेग 330 मीटर पर सेकंड होता है। यह, यह भी क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है। तो जो साउंड का स्पीड है यह 332 मीटर या 330 मीटर पर सेकंड होता है। शुष्क वायु में जीरो डिग्री पर 332 मीटर, तो ये नॉर्मली 332 होता है, तो इसमें लगभग पूछा हुआ है तो इसका उत्तर हो जाएगा 330 मीटर पर सेकंड। फिफ्टी क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रकाश विकिरणों की प्रकृति किस प्रकार की होती है? जो प्रकाश होता है वह तरंग और कण दोनों के समान होता है। ये वेव की तरह यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती हैं और कण यानी पार्टिकल, जिससे कि सोलर पैनल बनता है और इससे जब फोटान पड़ते हैं, इसको फोटान कहते हैं, फोटान किसी सरफेस पे यानी सेमीकंडक्टर पे पड़ता है तो वो इलेक्ट्रॉन को निकालता है। तो इसमें तरंग और कण दोनों के गुण पाए जाते हैं। आकाश नीला क्यों लगता है? क्योंकि जो लघु तरंग दैर्ध्य तरंग दीर्घ तरंगों की अपेक्षा वायुमंडल के द्वारा अधिक प्रकीर्ण होती हैं, यानी जो लेस वेवलेंथ की वो तरंगें होती हैं वह जो लार्ज वाली होती हैं उससे ज़्यादा प्रकीर्णन होता है उनका, इसलिए प्रकीर्णन होके आकाश नीला लगने लगता है। पानी का घनत्व अधिकतम होता है तो चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का घनत्व सबसे ज़्यादा होता है। यह भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बार बार आया हुआ है। फिफ्टी सिक्सटी वन क्वेश्चन, पचास डिग्री सेंटीग्रेड का फारेनहाइट स्केल में क्या होगा? तो यह वन टू टू डिग्री फारेनहाइट होगा, यानी इसका फार्मूला होता है F equal to nine upon five C plus thirty two. जब हम डिग्री सेंटीग्रेड से फारेन फारेनहाइट हमेशा से ज़्यादा होगा तो इसको हम फार्मूला देखेंगे। जब फारेनहाइट निकालते हैं तो नाइन अपान एफ हो जाता, नाइन अपान फाइव हो जाता है, और जब डिग्री सेंटीग्रेड निकालना होता है तो फाइव अपान नाइन हो जाता है। यहाँ पे ये फार्मूला अगर हम याद रखें तो इजीली निकाल सकते हैं। तो 122 degree centigrade equal to 50 degree centigrade और माइनस इकतालीस डिग्री फारेनहाइट पर डिग्री सेंटीग्रेड और डिग्री फारेनहाइट इक्वल होता है। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, यानी माइनस फोर्टी वन डिग्री सेंटीग्रेड पर डिग्री सेंटीग्रेड और डिग्री फारेनहाइट दोनों इक्वल हो जाता है। वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का क्या कारण है? तो यह पृष्ठ तनाव के कारण वर्षा की बूंदें गोल हो जाती हैं। इसका उत्तर यही है। वायुमंडलीय दाब का कोई मतलब नहीं है, द्रव के घनत्व से कोई मतलब नहीं है और गुरुत्व से भी कोई मतलब नहीं होता है। तो इस तरह से जो पृष्ठ तनाव होता है यानी जो टेंशन होता है, सरफेस टेंशन, सरफेस टेंशन के कारण वह गोल हो जाता है। सिक्सटी थर्ड क्वेश्चन, महासागर में ऊंची जल तरंगें कैसे आती हैं? तो जो महासागर है ऊंची जल तरंग यानी जो ज्वार भाटा जिसे कहते हैं, यह चंद्रमा के कारण आती है। चंद्रमा और सूर्य के कारण दोनों से आती है, लेकिन चंद्रमा पृथ्वी से काफी नजदीक है नज़दीक होने के कारण जो आकर्षण बल लगता है समुद्र के तल पर, यानी समुद्र जो जल होता है वो बहुत ज़्यादा सूर्य की तुलना में काफ़ी ज़्यादा होता है, इसलिए उसको अट्रैक्ट करता है और महासागर में ऊंची तर, ऊंची तरंग दैर्ध्य आती है। 64 जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होगा? इसका द्रव्यमान तो नहीं बदलेगा, क्योंकि द्रव्यमान उसका इंटरनल करेक्ट इंटरनल फीचर होता है किसी चीज़ का, वो कहीं भी होगा, चांद पे हो, पृथ्वी पे हो, बृहस्पति पे हो, मंगल पे हो, हर जगह उसका द्रव्यमान सेम हो जाता है। इसका भार बदल जाएगा पर द्रव्यमान नहीं। यस, द्रव्यमान तो नहीं बदलेगा लेकिन भार बदल जाएगा। भार जो होता है वेट, उस, वो जी पे निर्भर करता है, यानी गुरु, गुरुत्वीय त्वरण पे निर्भर करता है। तो गुरुत्वीकरण वहाँ पे वन सिक्स्थ है, जबकि यहाँ पे छह गुना ज़्यादा है, तो यहाँ पे आकर उसका भार जो होता है वो बढ़ जाता है। सौर ऊर्जा निम्न में से किससे प्राप्त होती है? तो सौर ऊर्जा सूर्य से प्राप्त होती है। सौर मतलब सोलर एनर्जी, सोलर मतलब होता है सूर्य से, यह सूर्य से प्राप्त होती है। सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण नाभिकीय संलयन के द्वारा होता है, और नाभिकीय संलयन में जो हाइड्रोजन है वह मिलकर हीलियम बनाते हैं, यानी two H E four, one H one जब मिलते हैं फोर तो टू एच ई फोर बनाते हैं, यानी हीलियम बनता है। प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया था? तो यह है 19 अप्रैल 1975 को। 1975 यानी गर्मी के समय में, कभी भी ठंडी के समय में नहीं छोड़ा जाएगा, गर्मी के समय में आर्यभट्ट छोड़ा गया था, यानी 19 अप्रैल 1975 को। हमेशा से 1975 इंदिरा गांधी उस समय थी, तो इंदिरा गांधी के समय में यह छोड़ा गया था। 68 क्वेश्चन, दीर्घ वर्ग दीर्घतम होता है किस ग्रह पर? जो वर्ष होता है वह सबसे बड़ा होता है, तो प्लूटो पे जो ग्रह पृथ्वी से जितना ही दूर होगा उसका परिक्रमण काल सबसे ज्यादा होता जाएगा, यानी 248 पृथ्वी वर्ष के बराबर होता है, यानी एक चक्कर जो होता है वह 248 वर्ष में प्लूटो लगाता है। 69 सूर्य के प्रकाश का धरती की सतह पर पहुंचने में कितना समय लगता है? तो यह लगभग 8 या साढ़े आठ मिनट लगता है, 8 मिनट 20 सेकंड या 8 मिनट 19 सेकंड सूर्य से पृथ्वी तक लगने आने में लगता है, क्योंकि जो औसत दूरी है पृथ्वी की सूर्य से वह लगभग 15 करोड़ किलोमीटर यानी 14.98 करोड़ किलोमीटर है। इस तरह और जो सूर्य का जो लाइट का स्पीड है वो three into ten to power eight kilometre per second होता है, तो इस तरह से 8 मिनट 19 सेकंड के आसपास लगता है। सत्तरवां क्वेश्चन, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर कितने समय पहुंचता है? तो इसका आंसर दिया हुआ 8 मिनट, जो कि नहीं सही है, इसमें उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक, जबकि लगभग 8 मिनट अगर लिखा होता तो इसका आंसर ये सही होता।
सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह यह बृहस्पति है, यानी सोलर सिस्टम, हमारा जो सोलर सिस्टम है इसमें बृहस्पति सबसे बड़ा ग्रह है। निम्नलिखित में से कौन एक कंप्यूटर की भाषा नहीं है? बेसिक है, जो फास्ट है यह कंप्यूटर की भाषा नहीं होती। सी होता है, सी प्लस होता है, फोर्ट्रान होता है, पाइथन होता है, बेसिक होता है, जावा होता है, ये सब कंप्यूटर की भाषा होती है, लेकिन जो फास्ट है, ये फास्ट ये किसी तरह की भाषा नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, निम्न में से कौन सी धातु रोशनी के बल्बों में फिलामेंट के रूप में प्रयोग की जाती है? तो यह टंगस्टन होता है। टंगस्टन एक बल्ब में, बल्ब के फिलामेंट बनाने में काम आता है, क्योंकि इसकी प्रतिरोधकता जो होती है यह अधिक होती है और यह काफ़ी देर, काफ़ी ज़्यादा गर्म होने पर भी पिघलता नहीं है। निम्न में से कौन सी धातु अर्धचालक के रूप में ट्रांजिस्टर में प्रयोग होती है? तो जर्मेनियम और सिलिकॉन जो होता है यह अर्धचालक के रूप में प्रयोग होता है। जितने सोलर सिस्टम होंगे, जितने सेमीकंडक्टर्स होंगे, जो ट्रांजिस्टर होंगे, डायोड होंगे, इसमें जर्मेनियम और सिलिकॉन ही उपयोग किया जाता है। जबकि तांबा, चांदी सबसे बेस्ट चालक है, चांदी के बाद तांबा आता है और ग्रेफाइट जो होता है वो भी चालक ही होता है, सेमीकंडक्टर नहीं। परमाणु के नाभिक के अवयव हैं, यानी जो परमाणु होता है, न्यूक्लियस होता है, उसमें क्या पाया जाता है? इलेक्ट्रॉन हमेशा नाभिक के बाहर होता है, तो इसमें से ये व ए और बी हट जाएगा और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो होता है यह नाभिक में पाया जाता है। जो परमाणु का नाभिक होता है उसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाया जाता है, जबकि इलेक्ट्रॉन उसके बाहर चक्कर लगाता रहता है। निम्नलिखित में से कौन वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा भंडार है? तो सौर ऊर्जा वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा भंडार है, यानी सोलर एनर्जी जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसका सबसे बड़ा भंडार होता है। और यह क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सौर ऊर्जा बनती कैसे है? यह नाभिकीय संलयन से बनता है। सूर्य पे सौर ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? नाभिकीय संलयन होता है और सबसे बड़ा भंडार है, इससे प्रदूषण नहीं होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। परमाणु बम का सिद्धांत किस पर है? परमाणु बम का सिद्धांत नाभिकीय विखंडन पे होता है, जबकि हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन पर डिपेंडेंट होता है। यह नाभिकीय संलयन पर आधारित है। वायु में कौन सी नोबेल गैस नहीं होती है? तो वायु में जो आर्गन होती, रेडान होती है यह नहीं होती है। रेडान जब कोई भूकंप आता है या किसी तरह की हलचल होती है जब इन्वायरमेंट में तो रेडान बनती है। बाकी सारी गैसें ये इन्वायरमेंट में पाई जाती हैं। बिजली की खपत का बिल किसके मापन पर आधारित है? तो जो बिजली के बिल के खपत जो है वह वाट पर आधारित है, यानी वाट या किलोवाट जो होता है, हार्स पावर होता है, यह इसी के बेसिस पे यूनिट निकाला जाता है।
निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन है? तो यूरेनियम ये एक सबसे भारी धातु है और ये नाभिकीय ऊर्जा के उपयोग में लाया जाता है। यूरेनियम, पोलोनियम, थोरियम ये सारे नाभिकीय धातु हैं। इनसेट टू ए कब छोड़ा गया था? तो इनसेट टू ए दस जुलाई उन्नीस सौ बानवे को छोड़ा गया था, जबकि इससे पहले आर्यभट्ट पूछा गया है तो आर्यभट्ट उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर को छोड़ा गया था। ये रहे PHYSICS के क्वेश्चन जो कि बीपीएससी में आए हुए हैं और हम लोगों ने पहले वीडियो में देखा हुआ था चालीस क्वेश्चन। अब इसके बाद हम लोग इकतालीस से इक्यासी क्वेश्चन देख लिए हैं। इसके बाद हम लोग केमिस्ट्री का क्वेश्चन देखेंगे और बायोलॉजी देख चुके हैं। तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो या हेल्पफुल हो तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।